Hello everyone, welcome to back my channel. और आज हम लोग देखने वाले हैं class 10 के history का वीवीआई क्वेश्चन, ठीक है। तो आज का हमारा क्वेश्चन है चैप्टर नंबर 5 history का, जो कि आप जानते हैं मुद्रण संस्कृति के बारे में। तो 18वीं सदी में यूरोप के कुछ लोगों को ऐसा क्यों लगता था कि मुद्रण संस्कृति से निरंकुशवाद का अंत तथा ज्ञानोदय होगा? आखिर 18वीं सदी की बात बोला जा रहा है कि यूरोप के कुछ लोगों को, सभी को नहीं लेकिन कुछ लोगों को ऐसा क्यों लगता था कि मुद्रण संस्कृति जो है आखिर प्रिंटिंग से आखिर निरंकुशवाद का अंत होगा और ज्ञानोदय का उदय होगा, ऐसा क्यों लगता था, ठीक है। तो आइए इस पर हम लोग डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्वेश्चन आ गया, क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है, क्या पूछ रहा है आपसे? पूछ ये रहा है कि बताइए आखिर यूरोप के कुछ लोगों को ऐसा क्यों लगता था कि मुद्रण संस्कृति से निरंकुशवाद का अंत होगा, साथ ही साथ ज्ञानोदय का उदय, मतलब ज्ञान का उदय होगा, ऐसा क्यों लगता था? क्योंकि उसे विश्वास था। क्या विश्वास था? आइए हम लोग देखते हैं। तो मैंने इसको पॉइंट वाइज लिख के रखा है। सबसे पहला, छाप खाने के कारण अधिक मात्रा में किताबें छपने लगी तथा सभी लोगों तक पहुंचने लगी, इस प्रकार ज्ञान का प्रसार हुआ। कहने का मतलब यह है कि जब मुद्रण आया, मुद्रण छाप खाने के कारण जब छपाई का प्रक्रिया, प्रिंटिंग प्रेस जो मशीनें का आविष्कार हुआ, तो जो छपाई का प्रोसेस जो चलाना, तो छपाई के कारण, छाप खाने के कारण अधिक मात्रा में किताबें छपने लगी। और अधिक मात्रा में जब किताबें छपने लगी तो अधिक मात्रा में किताबें छपने की वजह से जो किताबें हैं ये सभी लोगों तक, जैसे कि चाहे महिला हो, पुरुष हो, गरीब हो, अमीर, ये सारे लोगों तक पहुंच गए, ठीक है। और ये जब किताबें सभी लोगों तक पहुंचने लगे तो सभी लोगों तक पहुंचने के कारण लोगों के पास किताबें नहीं बल्कि किताबें क्या भरा था, ज्ञान भरा था। तो जब किताबें पहुंच रही है दैट मीन्स ज्ञान पहुंच रहा है। समझ रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? कहने का मतलब जब किताबें पहुंच रही सभी के पास तो सभी लोग पढ़ के उससे ज्ञान हासिल कर रहे हैं कि हाँ क्या है, क्या सही, क्या गलत है, इस चीज़ को लोग समझ पा रहे थे और सही गलत का निर्णय ले पा रहे थे। इसका मतलब ये हुआ कि ज्ञान का विकास हुआ, लोगों में बुद्धि जगी, और क्या होगा। तो पहला पॉइंट आपको क्लियर हो गया कि छाप खाने के कारण, छाप खाने के कारण क्या हुआ, तो अधिक मात्रा में किताबें छपी। और जब अधिक मात्रा में किताबें छपी तो अधिक मात्रा में किताब छपने की वजह से ये किताबें सभी लोगों तक पहुंचने लगी। और जब सभी लोगों तक पहुंचने लगी तो ज्ञान का इस प्रकार से क्या हुआ, प्रसार प्रचार हुआ, लोगों पास, लोगों के पास पहुंचा और ज्ञान का उदय हुआ, ज्ञान का उदय हुआ। अब दूसरा पॉइंट, छाप खाने के कारण विद्वानों का अपना विचार सभी लोगों तक पहुंचाने का एक बहुत बड़ा अवसर मिल गया, जिससे कारण अंधविश्वास का अंत तथा निरंकुशवाद का अंत हुआ। कहने का मतलब यह है कि जब छाप खाना, जैसे कि मान लीजिए जब किताबें छप रही, पत्र पत्रिकाएं छप रही है, न्यूज़पेपर छप रहा है, अखबार वगैरह, तो ये सारे चीज़ें छपना शुरू हो गया तो इसके माध्यम से मान लीजिए कोई बड़े-बड़े विद्वान हैं, बड़े-बड़े, अ, कोई तर्कवादी है जो अच्छा-अच्छा विच-, अ, विचार को देना चाह रहा है, लोगों को समझाना चाह रहा है, लेकिन कैसे समझाए पूरी दुनिया को, इसका एक तरीका, एक माध्यम, बहुत अच्छा माध्यम रहा, वो है, वो था छाप खाने का। छाप खाने से वो क्या किया, मतलब अपने विचारों को किताबों या पत्र पत्रिकाओं के माध्यम से छाप दिया, ठीक है, अपने विचारों को किताब में दे दिया, किताब में छाप दिया, और यह किताबें जब सभी लोगों तक पहुंचने लगे तो समझिए विद्वानों का जो विचार था, बड़े-बड़े महान बुद्धिजीवी लोगों का जो विचार था, ये सभी लोगों तक पहुंचने लगा कि आखिर बड़े-बड़े विद्वान क्या कहना चाह रहे हैं, क्या समझाना चाह रहे हैं। ये सारा जो बुद्धि था, विचार था, वो सभी लोगों को पास पहुंचाने का एक बहुत बड़ा अवसर मिल गया। जैसे मान लीजिए कुछ विद्वान हैं, वो अपने विचार को लोगों को समझाने के लिए कहना चाह रहा है, लेकिन पूरी दुनिया को घूम घूम करके समझाना तो पॉसिबल नहीं है, लेकिन किताब के माध्यम से उसे एक अवसर मिल गया कि हाँ, हम अपनी बातों को किताब में छाप लेंगे और यही विचार ये सभी लोगों तक जाएगा। जब सब लोग किताब पढ़ेंगे तो हमारे इस विचार को पढ़ेंगे, समझेंगे और उस इस प्रकार से उसके अंदर बुद्धि का विकास होगा। तो I hope आपको समझ आ गया। सेकेंड पॉइंट क्या कहता है? सेकेंड पॉइंट कहता है छाप खाने के कारण विद्वानों को अपना विचार सभी लोगों तक पहुंचाने का एक बहुत बड़ा अवसर मिल गया, जिसके कारण अंधविश्वास का अंत हुआ, साथ ही साथ निरंकुशवाद का विरोध हुआ। कहने का मतलब जो लोगों को यह समझ में आने लगा ना कि अंधविश्वास का विरोध करना चाहिए, अंधविश्वास बोले तो इससे सती प्रथा हो, ठीक है, या बाल विवाह हो, ठीक है, बहुत सारे हैं। तो जो अंधविश्वास चल रहे थे, इस अंधविश्वास को खत्म करना, हटाना, अंत करना, ये कैसे होगा? तो आपको पता होना चाहिए कि ज्ञान वो चीज है जिस ज्ञान से हम विचार, आदमी के विचार को बदल सकते हैं, ज्ञान से हम दुनिया के सोच को बदल सकते हैं। इसलिए ज्ञान के प्रचार और प्रसार की वजह से लोगों में बुद्धि हुई और लोगों ने जो अंधविश्वास था उस अंधविश्वास का अंत करने लगे, उस अंधविश्वास का विरोध करने लगे। साथ ही साथ निरंकुशवाद कहने का मतलब जो राजा का शासन हुआ करता था, तो राजा का शासन आप जानते हैं कि मनमानी होता है, तानाशाही होता है, तो इसको लोग समझने लगे कि नहीं, हम लोग को खुद ना खुद एक अधिकार होना चाहिए, हमारा सब, हमें खुद जीने का अधिकार है, समानता का अधिकार है, स्वतंत्रता का अधिकार है, और इस प्रकार से लोगों को जीना चाहिए, ना कि गुलामी या ना कि, अ, निरंकुशवाद। अच्छा शासन हमारे लिए नहीं है, ये हमारे प्रति उतना अच्छा नहीं सोच रखता है, इसलिए इसमें बदलाव होने की जरूरत है। तो I hope आपको सुना गया कि निरंकुशवाद हो या फिर अंधविश्वास हो, इसका अंत होने का मुख्य कारण क्या था? तो सबसे बड़ा कारण था छापखाना, क्योंकि एक जरिया था, जरिया जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ना, आप घर बैठे पढ़ रहे हो, ये क्या है? जरिया है भैया, यूट्यूब से पढ़ रहे हैं आप। यूट्यूब एक जरिया है जिसके माध्यम से अपने विचारों को, हमारे जो समझाने का तरीका, हमारे पास जो ज्ञान है आप तक पहुंचाने का एक हमारे पास जरिया है। क्या है वो जरिया? है यूट्यूब। हमने यूट्यूब में आपको पढ़ाया, आपने घर बैठे पढ़ लिया, ये क्या है? एक जरिया है, माध्यम है। तो बस सेम टू सेम यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि एक जरिया था, ठीक है, कि अपने ज्ञान को पहुंचाने का। आप यूट्यूब के माध्यम से सभी लोग अपने अपने ज्ञान का, अपने अपने अनुभव को लोग देते हैं और लोग यहाँ से लोग ले लेते हैं। तो एक यूट्यूब जरिया है भैया, सब लोग अपने अपने विचार को, ज्ञान को, आइडिया को दे सकते हैं और जिसको पसंद आएगा उसे फॉलो करेगा, उसे ऑब्जर्व करेगा, लेगा, प्राप्त करेगा। तो बस यही छापखाने क्या था भैया, आप अपने पत्र पत्रिका में छपा सकते हैं, आपको कुछ विचार देना है नहीं देना है। जैसे आप अखबार पढ़ते हैं तो अखबार में कुछ लोगों ने ये बात कहा है या वहाँ का अखबार यहाँ पर छपा है, तो ये इस इस प्रकार से छापखाने के एक जरिया था जो कि अपने विचार को आ, सभी लोगों तक पहुंचाने का, समझ गए ना। तो इस प्रकार से लोगों के पास ज्ञान पहुंचेगा तो सबसे पहले अंधविश्वास का अंत हुआ और साथ ही साथ निरंकुशवाद का लोग विरोध करने लगे, चूंकि लोगों में अब सद्बुद्धि आ गया था, सोच विचार करने लगे, सही गलत को फैसला करने लगे। अब पॉइंट नंबर थ्री क्या कहता है कि पुस्तक के कारण लोगों के विवेक और बुद्धि का संचार हुआ। ये बात सही बोल रहा है। जब लोगों के पास, जब जब पुस्तकें हर घर में पहुंचने लगी, सभी लोगों तक पहुंचने लगी, तो पुस्तकें पहुंचने के कारण क्या हुआ, जो बुद्धि था उसका संचार हुआ। संचार का मतलब एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुंचना, संचार का मतलब पहुंचना। तो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुंचा, पहुंच रहा है। जब मैंने ज्ञान पढ़ा, मैं कि मैंने किताब पढ़ा, जब मैंने इसको पढ़ा तो मेरे अंदर ज्ञान आया और इस ज्ञान को मैं आपको, मैं आप तक पहुंचा रहा हूं। तो बस सेम टू सेम यहाँ भी वैसे लोग करते होंगे। जब पुस्तकें पढ़ी, पुस्तकें पढ़ने से लोगों में बुद्धि हुई, बुद्धि का विकास हुआ, विवेक और बुद्धि का जब विकास हुआ तो लोगों ने अपनी बुद्धि को बहस के जरिए से एक दूसरे से संचार करना शुरू कर दिए। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा ये पॉइंट। अब चौथा पॉइंट देखें, छापखाने से विचारों का प्रचार प्रसार हुआ। बिल्कुल सही बोला, ये छापखाना ही एक ऐसा जरिया था जिसके कारण हम अपने विचारों को प्रचार प्रसार कर सकते थे। तो यहाँ पर क्यों लगता था आपको सुना गया, तो लोगों को ऐसा क्यों विश्वास था कि छापखाने या मुद्रण संस्कृति के कारण निरंकुशवाद का अंत हो सकता है और ज्ञान का उदय हो सकता है? तो लोगों में विश्वास होने का यही कारण था, समझ गए ना। लोगों में विश्वास होने का यही कारण था कि लोगों को पता था कि ये सारे चीज़ें इसके माध्यम से संचार होगा, विचारों का आदान प्रदान होगा। इस वजह से अठारहवीं सदी के अगर बात करें तो यूरोप के कुछ लोगों को ऐसा लगता था कि मुद्रण संस्कृति के से निरंकुशवाद का अंत तथा ज्ञानोदय होगा। I hope आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट में, तब तक के लिए धन्यवाद।